विकी कोशल और कट्रीना कैव की शादी की जोरो शोरों से तैयारियां चल रही है और तैयारियों के बीच एक और बड़ी खुशखबरी आई है विकी की परिवार वालों और खुद विकी कोशल ने फैसला लिया अपनी सासो मा की मदद करने का जिस सासो मा की पहले भी तारीब कर चुके हैं विकी कोशल यानि की काट्रीना की मॉम सुजैन चार्कुट की पहले भी तारीफ तो विकी कर ही चुके हैं वाइस्जमिन कहते हैं विकी काट्रीना की मौम को अब उनकी वो इतने लाडले बन चुके हैं कि लाडले दामाद जी ने काट्रीना की मौम के लिए बड़ा फैसला लिया जी हाँ काट्रीना की फैमली जो हैं उनकी हेल्प करने के लिए विकी कौशन ने अपनी होने वाली सास के लिए फैसला लिया वो उन्हें अपनी कार देंगे जी हाँ रिपोर्ट्स की माने तो विकी की कार में नसर आई उनकी प्यारी सी सासूमा अब इस बारे में हम आपको बताएंगे कि काट्रीना की फैमिली की किस तरह मदद कर विकी ने पहले ही खुद को उस घर का दामाद बना लिया है और काट्रीना की फैमिली की जिम्यदारिया वो कैसे उठा रहे हैं बॉलेवर अपडेट एशो में आपका स्वागत है चलिए बढ़ते हैं इस खास रेपोर्ट की तरफ जानते हैं कैसी मदद काट्रीना की फैमिली को विकी से मिल रही है देखे रेपोर्ट दरसल आप जानते ही हैं बॉलेवर इंडस्ट्री में इस वक्त तैयारिया जो है काफी जादा विजी चल रही है स्टार्स की और यहां हम आपको हमार इस रेपोर्ट में ये बताना चाहें कि एक बफर से काट्रीना की मॉम को विकी कौशल की कारी में देखा गया वीडियोज फोटोज इसकी सामने भी आई तो इस बारे में कहा जा रहा है कि ये पैसला विकी कोशल का है कि वो अपनी कार अपनी हुने वाली स्टासो मा को दे दे आलिशान तौफा ये मिला है काट्रीना की मॉम को अपने दामाद जी यानि की विकी कोशल से जी हाँ शॉपिंग करने के लिए वो कार तो विकी कोशल ने दे ही दिया काट्रीना की मॉम को उनके फैमिली मॉमबर्स को क्योंकि फैमिली ने एक प्राइबट कार ली हुई थी 5 दिसंबर यानि के रविवार की दिन काट्रीना की पैमली को विकी की कार में ही स्पॉट किया गया जिसके बाद ये बताया जा रहा है इसकी बचहब विकी ही है राजस्तान के सिक्संसे पोट बरवारा में 9 दिसंबर को शादी तो दिविकी और काट्रीना करेंगे तो एक दूसरे का हो ही जाएगा ये परिवार पहले ही परिवार को विकी ने अपना लिया है हलिकॉप्टर से दोनों वेडिंग वेन्यू पर पहुचेंगे प्री वेडिंग फेस्टिविटीज की बात करें और उनकी अगर देखा जाए फैमिली मेंबर्स की तो यहां आप समझ सकते हैं किस तरह की मदद उनसे काफी जादा की जा रही है और बहुत जादा मदद उन्हें मिल भी रही है लेकिन यहां पर वक्त हो चला है आपसे इजाजत लेने का लोटेंगे लेकर आपके बीश ऐसी ही नई खबर तब तक के लिए देखते रहें नेक्स्टो नाइन न्यूस नमस्कार